हेलो फ्रेंड्स, आपके यूट्यूब चैनल MATHS WIZARD में आपका स्वागत है। तो बीपीएससी की तरफ से आपका जो टी थ्री पॉइंट जीरो होना है उसके लिए आपका जो है एक OFFICIAL NOTIFICATION आया है। एक्चुअली हमारी क्यूरियोसिटी होती है, एग्ज़ाम जब का फॉर्म नहीं निकलता तो एग्ज़ाम फॉर्म कब निकलेगा, उसके बाद हमारी क्यूरियोसिटी होती है कि वो एग्ज़ाम कब होगा और एग्ज़ाम का डेट पता चल जाता है। तो हमारी क्यूरियोसिटी होती है कि हमारा जो है वो एग्ज़ाम मतलब कि ये किस डेट मतलब ADMIT CARD कब आएगा। तो फाइनली उसके तरफ से आपका जो है वो एक OFFICIAL NOTIFICATION आया है। इस वीडियो में हम आपको बात करेंगे कि कब आपका जो है ADMIT CARD रिलीज़ किया जाएगा। तो चलिए हम लोग बात करते हैं। तो आप देख सकते हैं कि ये OFFICIAL NOTIFICATION है आपका बिहार लोक सेवा आयोग की तरफ से परीक्षा कार्यक्रम और उसका सूचना है, जिसमें आपको दिया गया है कि विज्ञापन संख्या बाईस दो हज़ार चौबीस में अध्यापक नियुक्ति परीक्षा ट्री थ्री पॉइंट जीरो आपका जो है वो पंद्रह तीन दो हज़ार चौबीस को दो पालियों में आपका पंद्रह को आपको दो पाली में होगा तथा सोलह को आपको एकल पाली में आपका मतलब एक सिंगल में आपका होगा। ठीक है, देख सकते हैं इसमें आपका जो है वो फिफ्टीन को आपका जो है ना है शुक्रवार को आपको जो एग्जाम है प्रथम पाली में आपका होना है। इसमें आपका प्रथम पाली में आपका जो है विषय गणित विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, हिंदी उर्दू का मतलब सिक्स टू एट के लिए, और द्वितीय पालू में द्वितीय पाली में आपका जो होगा वो शिक्षा विभाग के मध्य विद्यालय वर्ग एक से पाँच के सभी विषयों के लिए आपका होगा। ठीक है, ये भी आपका होगा। और उसके बाद जो है सोलह को जो आपका एग्ज़ाम होने वाला है वो सोलह को आपका एग्ज़ाम होगा। ये आ, हिंदी, बंगला, उर्दू, फारसी, अंग्रेजी विषय ये माध्यमिक वर्ग नौ से दस के लिए अध्यापक के लिए और अनुसूचित जाति जनजाति के लिए सिक्स टू टेन के लिए। ठीक है, कल्याण विभाग छः से दस, कंप्यूटर कला ये सब दिया हुआ है। फिर आप देख सकते हैं सबसे बड़ा मेन पॉइंट कि आपका ADMIT CARD कब रिलीज होगा। तो आपका ADMIT CARD कल रिलीज होगा, यानी कि सॉरी आज फाइव है ना, तो आपको टू डेज़ के बाद आपको जो है वो ADMIT CARD देखने को देखने को मिलेंगे कि ई ADMIT CARD आपका जो है वो डाउनलोड ये प्रारंभ आपका हो जाएगा। ठीक है, अब उसमें आपको दिया हुआ है कि आपको क्या-क्या करना पड़ेगा। तो देखिए आपको आ, क्या क्या आपको करना पड़ेगा। तो अभी अभ्यर्थी इसमें आपका जो दिया है वो अभ्यर्थी प्रवेश पत्र डाउनलोड करने से पूर्व पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ पच्चीस के बी अपने डैशबोर्ड में लॉगिन के उपरांत अपलोड करेंगे। यदि किसी अभ्यर्थी के ऑनलाइन आवेदन में नाम पिता में कुछ त्रुटि है तो डाउनलोड करने से पूर्व फोटो अपलोड करते हुए अपना सही नाम, ये तरीका आपको दिया हुआ, सही नाम आपको अंकित करना होगा, जो भी आपका स्थान वहाँ पर दिया जाएगा। उसके बाद आपको जो है वो डाउनलोड हो जाएगा। डाउनलोड किए गए ई ADMIT CARD पर अभ्यर्थी परीक्षा केंद्र कोड और परीक्षा केंद्र कोड के रूप में दर्ज होगा, जिसमें केंद्र कोड संख्या और जिला का नाम आपको अंकित होगा। आपको जो है वो जिला का नाम कि कहाँ पर आपका जो एग्ज़ाम होगा वो आपको पता चल जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपको जो है यहाँ दिया हुआ है, सभी अभ्यर्थी अपने प्रवेश पत्र की एक अतिरिक्त प्रति अपने पास परीक्षा देकर केंद्र ले जाना सुनिश्चित करेंगे एवं परीक्षा अवधि में मतलब उसका हस्ताक्षर करना उसको मतलब ये दिया हुआ है कि आपको एक अतिरिक्त रखना है और उसमें हस्ताक्षर करके ले जाना है और फिर उसी के दौरान हस्ताक्षर करके आपको जो है वो आ, मतलब सुपुर्द कराना सुनिश्चित करेंगे। उन्हें सुपुर्द मतलब आपको देना पड़ेगा एक, तो एक आप रख लीजिएगा, एक वहाँ पर आप जमा कर दीजिएगा। परीक्षा केंद्र के कोड के संबंध में विशेष बारह तीन से उपलब्ध की कराई जाएगी। मतलब आपकी जो सात से आपको पता चल जाएगा, वो डिस्ट्रिक्ट पता चल जाएगा कि आपको कहाँ जाना है, ताकि आप रिजर्वेशन करा सके कि अगर आप आप आउटसाइड के कैंडिडेट के हों। और फिर आपको दिनांक चौदह निश्चित रूप से आप जो है वो बारह से उपलब्ध कराई जाएगी। दिनांक चौदह तक प्रवेश पत्र निश्चित रूप से डाउनलोड कर लेंगे आप, आपको पता चल जाएगा कहाँ पर है, कौन सेंटर है स्पेसिफिक, ठीक है। ये हो गया आपका। अभ्यर्थियों को परीक्षा होने से एक घंटा पूर्व तक आपको वहाँ पर प्रवेश कर जाना है, अनुमति की जाए, अनुमति दी जाएगी और एक घंटा पूर्व आपका बंद कर दिया जाएगा। परीक्षा में अवधि के समाप्ति के पश्चात आपको O M R sheet seal बंद कराने के बाद आपको वही तरीका होता है कि एग्जाम दीजिए और एग्जाम देने के बाद जो भी आपका ओ एम आर सीट है आप उसको अच्छे से भर करके और जो भी आपके इन्विजिलेटर है उसको जमा कर दीजिए। तो फाइनली मेन मेन बात मैं फिर से एक बार रिपीट कर देता हूँ कि जो भी आपका एग्जाम होने वाला है आप देख लीजिएगा। यहाँ पर आपका फिफ्टीन और सिक्सटीन को आपका एग्जाम होने वाला है। फिफ्टीन को आपको सिक्स प्रथम पाली में सिक्स टू एट के लिए होने वाला है, सेकंड पाली में आपका जो है वो आपका वन टू फाइव के लिए होना है और सिक्सटीन की बात करें तो आपका नाइन टेंथ के लिए शिक्षा के लिए आपको यहाँ पर होना है। और आपका जो आपको जो है एक दो दिन के बाद आपको जो है वो मतलब कि सेवन से आपको जो है वो ADMIT CARD आपको पता डाउनलोड होगा, जिसमें कि आपको पता चलेगा कि क्या मतलब कौन सा आपका जिला डिस्ट्रिक्ट है वो सब समझे, और बाकी मेन जो है आपका वो सब होगा। तो देख लीजिए पीडीएफ को पढ़ लीजिएगा, पीडीएफ को मैं टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर दूंगा और उसको देख लीजिएगा अच्छे से। तो यही एक छोटा सा अपडेट था, आप तैयारी करते रहिए और एग्जाम अब होगा, आप तो निश्चिंत है कि एग्जाम होगा ही। तो ये छोटा सा अपडेट था, जो भी अपडेट होता है मैं आपको शेयर कर देता हूँ। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल से कुछ भी हेल्प मिला चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया उसको ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पर जो भी इन्फॉर्मेशन होता है मैं आपको शेयर कर, करता हूँ। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। Thank you friends, thank you for watching my video, thank you friends.